हेलो एवरीवन, कैसे हो सब लोग? उम्मीद है कि सब बहुत अच्छे से होंगे। इस वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं सेक्शन ए के क्वेश्चन नंबर फोर्थ के सॉल्यूशन के बारे में। अगर आपने अभी तक इससे प्रीवियस वीडियो नहीं देखा, साथ ही साथ आने वाले वीडियोस का सॉल्यूशन देखना चाहते हो तो कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में। तो एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे। साथ ही साथ अभी तक हमें Telegram पे ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट से ज्वाइन कर लोगे। क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या है? On adding dilute sulphuric acid to a test tube, है ना, हमें क्या ऐड करना है? dilute sulphuric acid जो है वो ऐड करना है। और dilute sulphuric acid का फॉर्मूला क्या होता है? That is H two S O four, है ना, ये होता है sulphuric acid का formula to a test tube containing a metal X. ये क्या करता है? एक test tube में ऐड किया जाता है जिसमें एक्स मेटल जो है वो कंटेन करता है। फिर उसके बाद क्या है? अब colourless gas is formed. हमें क्या होता है कि एक गैस का फॉर्मेशन होता है, है ना, और ये गैस कैसा है? That is colourless. Are छूट गया बट ठीक है, ठीक है, कैसा गैस है? That is colourless gas है, ठीक है। When a burning match sticks is brought near it, ठीक है, यहां पर थोड़ा सा मतलब करेक्शन चाहिए था कि पॉप साउंड वहां से प्रोड्यूस करता है, बट चलो कोई बात नहीं, अगर नहीं दिया तो अच्छी बात है, है ना। colourless gas का फॉर्मेशन करता है when a burning match stick is about near it, ठीक है, उसके जब नजदीक लाया जाता है। Which of the following correctly represent the metal X, तो हमें बताना है कि कौन सा इसमें जो है वो एक्स को रिप्रेजेंट करेगा। तो आपको ये पता है कि जब भी, जब भी कोई मेटल जो है, आपको याद क्या होना चाहिए कि जब भी कोई मेटल जो है एसिड के साथ रिएक्शन करता है तो वो किसका फॉर्मेशन करता है? सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस का, पक्का सॉल्ट और H2 gas का फॉर्मेशन वो करता है। तो अगर हमें H2 gas का फॉर्मेशन करना है, colourless gas का फॉर्मेशन करना है, तो हमें यहां आइडेंटिफाई करना होगा कि कौन सा मेटल है। अब मेटल भी आपको ध्यान देना है क्योंकि डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन भी आपने पढ़ रखा है कि हमें वैसा मेटल लेना है जो हाइड्रोजन के कंपेयर में ज्यादा रिएक्टिव हो। जैसे यहां पर एसिड हमारे पास कौन सा है? H two S O four, H two S O four. तो मेटल हमें क्या लेना होगा? मेटल हमें एक ऐसा लेना होगा जो हाइड्रोजन से ज्यादा रिएक्टिव हो, तभी तो हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर पाएगा। अगर आप बगल में Copper ले लेते हो तो Copper के पास इतना मतलब पावर ही नहीं है, इतना दम ही नहीं है कि ये डिस्प्लेस कर पाए हाइड्रोजन को। तो उस केस में आपको ज्यादा रिएक्टिव एलिमेंट्स लेना होगा कंपेयर टू हाइड्रोजन, ठीक है, समझ गए बात को? चलो बहुत अच्छी बात है। तो इस बेसिस पे ऑप्शन देख लेते हो कौन कौन सा है। पहला डी से स्टार्ट करते हैं। डी में देखो क्या है, Silver. Silver जो है हाइड्रोजन से कम रिएक्टिव है, है ना। अगर मैं उसका रिएक्टिविटी सीरीज लिख दूं क्या इधर, एक सेकंड मैं रुको, रिएक्टिविटी सीरीज लिख देता हूं, ठीक है, कुछ इस टाइप से।
कौन नाना कहेंगे मुझको आज, आज जनवरी फरवरी पे हम कूदेंगे, है ना, पे हम कूदेंगे। इसके नीचे आ जाएगा एच जी, फिर आएगा ए जी और फिर आएगा ए यू, है ना, सब नीचे में है, ऊपर में मैंने लिख दिया क्योंकि प्लेस नहीं था, ठीक है। तो ये जो हमें यहाँ हाइड्रोजन दिख रहा है, इस हाइड्रोजन से तो ऊपर होना चाहिए रिएक्टिविटी सीरीज में। डी ऑप्शन में दिया था Silver, Silver एजी जो है नीचे है तो इसके पास इतना पावर ही नहीं है कि डिस्प्लेस कर पाए। Copper, Copper भी हाइड्रोजन से नीचे है, है ना, तो इसका मतलब इसके पास भी पावर नहीं है। अप्रॉक्स मतलब इक्वल ही होता है, लेकिन थोड़ा सा स्लाइटली कम होता है, ठीक है। चलो बी पार्ट में देखो क्या है। बी पार्ट में हमारे पास Sulphur है। Sulphur तो एक नॉन मेटल है, यहाँ तो मेटल डिस्प्लेस करेगा, नॉन मेटल के पास कहाँ से दम आया इतना कि ये आ गया ऑप्शन में, यह तो कतई मतलब देखने लायक नहीं है, ठीक है। तो हमारे पास कौन सा बच जाता है, Sodium. देख भी रहे हो कि Sodium जो है वो कंप्लीटली बहुत ज्यादा रिएक्टिव है कंपेयर टू हाइड्रोजन, तो उस बेसिस पे option number A is the right answer of this question. I hope कि ये पार्ट भी आपको एकदम क्लियर फॉर्म में समझ में आया होगा कि कैसे हमने इसका सॉल्यूशन जो है वो किया है। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में क्वेश्चन नंबर फिफ्थ के सॉल्यूशन के साथ। कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे।